हेलो दोस्तों, welcome back to tutortips.com। मैं हूं आपका अपना अकाउंटिंग दोस्त sarbjit singh। चलिए कंटिन्यू करते हैं company accounts को, और जिसका हम नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे आज के लेक्चर में, classification of share capital from accounting point of view. Company act 2013 के पार्ट 1 में शेड्यूल थर्ड के अंदर पहले ही बैलेंस शीट कैसे प्रिपेयर करनी है किसी कंपनी ने, वो प्रिस्क्राइब्ड की गई है। ओके, अकॉर्डिंग टू दिस जो कैपिटल रिक्वायर्ड होती है कंपनी को शो करने के लिए इस बैलेंस शीट में, वो तीन प्रकार की होती हैं। पहली टाइप है हमारे पास Authorised Capital, और दूसरी है Issued Capital, और तीसरी है Subscribed Capital। ये तीनों की तीनों कैटेगरीज हमने कंपनीज की जब बैलेंस शीट प्रिपेयर करते हैं, जो ऑडिट होनी होती है, जो भी हमें सबमिट होती है सेबी में भी, सारे जगह जहां पर भी आप यूज़ कर सकते हो, उसमें जो तीनों ही कैपिटल की डिस्क्रिप्शन होनी चाहिए तीनों टाइप के अकॉर्डिंग। ओके, सबसे पहले हम समझ लेते हैं Authorised Capital क्या होती है। Authorised Capital को हम नॉमिनल कैपिटल भी बोल सकते हैं। Authorised Capital या फिर नॉमिनल कैपिटल वो कैपिटल होती है जो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में आपकी कंपनी के द्वारा मेंशन की जाती है कि इतने टोटल नंबर ऑफ शेयर की कैपिटल ही है हमारी फर्म के पास, जो सेबी आपको रेगुलेट करता है कि इतने नंबर ऑफ share capital आप इशू कर सकते हो in the case of public limited company. Okay, according to section 2 subsection 8 of company act 2013, authorized capital or nominal capital means such capital as is authorized by the memorandum of a company to be maximized maximum amount of share capital of the company. ठीक है, सिंपल सी बात है, जे वो मैक्सिमम अमाउंट होता है जो as a capital company raise कर सकती है अपने शेयर होल्डर से। Authorised Capital ऑलवेज सबसे ज़्यादा हो सकती है, चाहे वो Issued Capital हो चाहे Subscribed Capital हो, उससे ज़्यादा तो हो सकती है, लेकिन कभी भी कम नहीं हो सकती। मींस इक्वल हो सकता है, जितने के आप ऑथराइज्ड हो उतनी ही आप कैपिटल इशू कर दो, लेकिन उससे ज़्यादा कैपिटल आप इशू कभी कर ही नहीं सकते।
दोनों ही शेयर टाइप्स में आपको एक Authorised
Authorised Capital मेंशन करनी पड़ती है अपने मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में, इक्विटी share capital भी और प्रेफरेंस share capital भी। वो Authorised Capital आप बुक में जस्ट शो करते हो, उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कोई नहीं होता। सिंपली आप बैलेंस शीट में उसको लिखते हो और उसको क्लोज कर देते हो, वहीं पर बैलेंस शीट के टोटल में उसको ऐड नहीं किया जाता।
अब जब भी कंपनी अपनी टोटल कैपिटल को, जिसको हम share capital बोलते हैं, नंबर ऑफ स्मॉल यूनिट्स में डिवाइड करते हैं, मींस कोई उसके पर्टिकुलर यूनिट डोमिनेट बनाते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? शेयर। ओके, एक यूनिट को हम बोल देते हैं शेयर। सो कोई भी शेयर हो उसकी एक फेस वैल्यू या फिर कोई नॉमिनल वैल्यू होती है। वो फेस वैल्यू या फिर नॉमिनल वैल्यू जितनी भी हो, एक रुपया, दो रुपये, दस रुपये, सौ रुपये, कितनी भी हो, वो मेंशन की होती है पहले ही हमारे मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में, कितने अमाउंट की कैपिटल हमें ऑथराइज्ड है और कितने नंबर ऑफ यूनिट उसके ऑथराइज्ड हैं, पर यूनिट कितना प्राइस है, टोटल कैपिटल कितनी बन जाएगी। Okay, For example, a company registered with an authorized share capital of rupees 10 lakh may have its authorized share capital as follow. अब उसको 10 लाख की share capital ऑथराइज्ड हुआ है, लेकिन वो उसको दो तरीके में उसको तोड़ सकता है, दो नहीं काफी तरीकों में तोड़ सकता है। हम दो एग्जांपल ले लेते हैं। पहला केस क्या है हमारे पास, 75,000 equity share of 10 each, rupees 10 each के 75,000 इक्विटी शेयर हैं, टोटल कितने हो गए 7,50,000 की, और 2500 preference shares of rupees 100 each. ठीक है, तो ये अमाउंट कितना बन गया 2,50,000। प्रेफरेंस शेयर और इक्विटी शेयर प्लस करने के बाद हमारे पास Authorised Capital कितनी आ गई 10 लाख। जहां फिर आप ये भी कह सकते हो 1,50,000 इक्विटी शेयर ऑफ 5 ईच, ये भी कितना बन गया 7,50,000, और 5,000 प्रेफरेंस शेयर ऑफ 50 ईच, ये फिर उतने अमाउंट बन गया कितना 2,50,000। लेकिन नंबर ऑफ शेयर इसमें इंक्रीज हो गया क्योंकि जो फेस वैल्यू है जहाँ पे नॉमिनल वैल्यू जिसको हम बोलते हैं वो कम हो गई है। पहले 10 थी, अब 5 होगी इक्विटी शेयर की, और प्रेफरेंस शेयर की 100 थी, उसको हमने 50 मान लिया, तो इसलिए नंबर ऑफ शेयर बढ़ गए। चलिए सेकंड टाइप है हमारे पास Issued Capital. Issued Capital authorised capital का वो पार्ट होता है वो जो मार्केट में इशू किया जाता है फॉर सब्सक्रिप्शन। ओके, और according to section 2 subsection 50 of company act 2013 इसकी डेफिनेशन क्या दी है हमें, Issued Capital means such capital as a company issue from time to time for subscription. Means public को सब्सक्राइब करने के लिए जो टाइम टू टाइम आप Authorised Capital के पार्ट इशू करते हो उसे हम बोलते हैं Issued Capital. एक बात ध्यान में रखना ऑलवेज, कभी भी Issued Capital इंक्रीज नहीं हो सकती Authorised Capital से। जितनी आपको कैपिटल ऑथराइज्ड है आप उतनी ही कैपिटल इशू कर सकते हो मैक्सिमम, उससे कम आप कितनी भी करो कोई इशू नहीं है, लेकिन उससे ज़्यादा आप कभी भी इशू नहीं कर सकते।
नेक्स्ट थर्ड टाइप है हमारे पास Subscribed Capital. अब Subscribed Capital वो कैपिटल होती है, वो Issued Capital का पार्ट होता है जो पब्लिक सब्सक्राइब कर लेती है या फिर मेंबर सब्सक्राइब कर लेते हैं, जिसके लिए वो पैसा दे देते हैं आपको कि इतने शेयर्स, नंबर ऑफ शेयर्स हमें चाहिए, ये लो पैसे। Okay, according to section 2 subsection 86 of Company Act 2013, subscribed capital means such part of capital which is for the time being subscribed by the member of company. तो क्या सिंपल सी, अ, डेफिनेशन है, सिंपल सा मीनिंग है इसका। Subscribed Capital वो होती है जो पार्ट होती है Issued Capital का, जिसको मेंबर ने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है, उसको हम बोलते हैं Subscribed Capital. For example, ABC Limited issued 2 lakh equity shares of 10 each, but against which it received application for one lakh ninety thousand equity share only. So calculate the amount of issued capital and subscribed capital. Simple C example है, ABC Limited ने 2 लाख इक्विटी शेयर इशू किए हैं, तो Issued Capital हमारी कितनी हो जाएगी, 2 लाख मल्टीप्लाई बाय 10, क्योंकि फेस वैल्यू कितनी है उसकी, रुपीज 10 है, तो टोटल होगी 20 लाख हमारी Issued Capital. अब ऐसे ही हम Subscribed Capital निकाल लेंगे। Subscribed Capital कैसे निकलेगी, जितने शेयर लोगों ने सब्सक्राइब किए हैं उसके मल्टीप्लाई कर देंगे बाय फेस वैल्यू। तो सब्सक्राइब कितने लोगों ने किया है, 1,90,000 ने मल्टीप्लाई कर दीजिए रुपीज 10 जो फेस वैल्यू है, तो ये निकल गई 19 लाख। ओके, आगे Subscribed Capital को हम क्लासीफाइड कर सकते हैं टू हेड्स में, सब क्लासीफाई। उसमें कौन कौन सा जाता है, एक है Subscribed and fully paid-up और दूसरा है Subscribed but not fully paid-up. अब Subscribed and fully paid-up capital कौन सी होती है, जिसमें आप जितनी उसकी फेस वैल्यू है उतने ही आप उसका अमाउंट रिसीव कर लेते हो, उसको हम बोलते हैं Subscribed and fully paid-up. Means आपने कैपिटल इशू की और उसकी फेस वैल्यू थी रुपीज़ 10 और आपने कॉल्ड भी कर दी है रुपीज़ 10, मीन्स आपकी कॉल्ड अप कैपिटल कितनी होगी, हाँ, रुपीज़ 10 हो जाएगी, मल्टीप्लाई जितने नंबर ऑफ शेयर आपने इशू किए। ओके, और जो पेड अप कैपिटल हो जाएगी, अगर सभी जिन्होंने सब्सक्राइब किया है सभी मेंबर्स आपको 10 रुपीज़ दे देते हैं तो आपकी कैपिटल फुली पेड अप हो जाएगी। ओके।
और सेकंड केस है हमारे पास subscribed but not fully paid up. इस केस में क्या हो सकता है, अगर जैसे लास्ट केस में आपने कॉल तो पूरे पैसे किए, फेस वैल्यू पूरी टेन रुपीज़ की, लेकिन कुछ शेयर होल्डर्स ने बीच में आपको हाफ फिफ्टी परसेंट अमाउंट दे दिया, या फिर कुछ ने टेन परसेंट दे दिया, बीस परसेंट दे दिया, कुछ अमाउंट पेंडिंग है, तो जितना अमाउंट पेंडिंग है उसको माइनस कर दीजिए और बाकी का हमारे पास पेड अप कैपिटल निकल के आ जाएगा अमाउंट, और जितना पेंडिंग है वो हमारा एरियर इन कॉल्स आ जाएगा। ओके, एरियर इन कॉल्स वगैरह के टॉपिक मैं अच्छी तरीके से आपको आगे समझाऊंगा, जहां पर आप सिंपली समझ लीजिए Subscribed Capital है but not fully paid up है। इस टाइप में एक केस और हो सकता है जिस, जिस केस में जो कंपनी जब शेयर इशू करती है तो वो कॉल्ड अप कैपिटल ही फेस वैल्यू से कम कर लेती है। मींस फेस वैल्यू टेन है लेकिन जो कॉल करते हैं प्राइस वो फाइव कर सकते हैं, एट कर सकते हैं, कुछ भी। तो अगर कॉल्ड अप ही कम है तो ऑटोमेटिकली पेड अप भी कम ही हो जाएगी, लोग उतना ही पैसा देंगे जितना आप उनसे मांगोगे, कोई फालतू तो देगा नहीं। ओके, इस केस को भी हम तब यही बोलेंगे subscribed but not fully paid up. Okay,
अगर कोई डाउट है तो एज यूजुअल मेरा जो लाइन है मैं आपको बोलूँगा कि प्लीज़ कमेंट कीजिए, हमारे यूट्यूब पर कमेंट कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें डीएम कीजिए, फेसबुक पर हमें मैसेंजर पर मैसेज कीजिए, या फिर हमें मेल कीजिए अपने क्वेश्चन, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। ठीक है, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए और शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव के साथ जितना ज़्यादा हो सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, bye bye, good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप वीडियो को देख रहे हो, सत श्री अकाल।